है विल्कम तू स्टडी आई एस स्टडी आई इस में आप सबका स्वागत है आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वह है घर्ची पूजा के बारे में नाव वट इस कर्ची पूजा इस कॉल दी फेस्टिवल ओफ फूर्टीन गॉड्स गाइस कितना इंपॉर्टेंट है इ बहुत सारी चीजें लर्न करेंगे स्टार्ट करने से पहले आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट दे दूँ अनकैडमी सब्स्क्रिप्शन में 50% का आफ आप लोगों को मिल सकता है आज रात 12 बजे तक यह जो ऑफर है यह वैलिड है इस ऑफर को अवेल करने के ल गाइज दो नॉट फर्गेट तो यूज दा कोड अमस लाइफ यूपेसे मांग दक्षक अनकैडमी ने ने लांच किया है इट इस अलबाओ 360 डिग्री मेंटर्शिप प्रोग्राम फॉर दी यूपेसी सीसी अस्परेंट आप देख सकते हो कि यहां पर आपको 1-2-1 मेंटर मिलेगी वो भी सिफ 926 रुपीज पर मन्त के अंदर कोड आपको वही यूज करना है यह अमस लाइव ध्यान रखना हां जी वट इस खर्ची पूजा खर्ची दो शब्द से निकलता है तुरी पूरी वर्ट से दोनों पहला शब्द है खार या खर्ता जिसका मतलब है सिन औ खर्ची मतलब क्लीनिंग मतलब क्लीनिग यूर सिन्स कա՘ मतलब क्या होता है जितने वी आपने पाप किये हैं उन सब को धो देना उन सब को कलीन कर देना खर्चि पूजा is a festival in तरिपुरा that concentrates on the worship of चतुर दस्देवता, मतलब the 14 gods, the 14 deities, जिनको ancestral deity मानते हैं तरिपुरा के लोग, it is devoted to the deity of the royal dentistry, जिनको हम तरिपुरा सुन्दरी माता के नाम से जानते हैं, या खर्ची या खर्चा बाबा के नाम से जानते हैं, ये festival पंदर अंबुवाची मेला होता है, अंबुवाची मेला असम के अंदर लगता है, जो माता का मंदिर है, उसके अराउंड लगता है, जिनको हम लोग कमाख्या देवी टेंपल के नाम से जानते हैं, कमाख्या मा के नाम से जानते हैं, अंबुवाची symbolizes the masturbation of the mother goddess, और अर्थ मदर as per the tripuri fog for, there is a popular belief that the earth becomes impure during the maturation period of the goddess, hence the kharchi puja is observed to ritualistically clean the earth after her maturation is over and wash away the sins of the people in the land, तो देखो ये दोनों फेस्टिवल्स आपस में जुड़े हुए हैं, अंबुवाची मेला और kharchi puja, तो दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, तो दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, तो दोनों rituals follow होते हैं, it is observed annually on the shukla ashtmi, shukla ashtmi वाले दिन, ये celebrate किया जाता है, which falls on the eighth day of the lunar month of the आशार, आशार महिने के आठवे दिन पढ़ता है, थिक festival मंत्रों के उच्चारण के बाद चालू किया जाता है, इस दोरान चतो दश मंडप बनाया जाता है, इसकी construction की जाती है, जो कि तरी के का royal palace दिखाता है, तरी पूरी राजाओं का, और फिर जो 14 gods हैं, उनको बुलाया जाता है, आप यह सचो कि उनका आधर सतकार किया जाता है, the idols of the 14 deities from the ancient Ujayantha palace are carried by the royal priest, Chantai from the temple premises of Agartala to the holy Sayadra river, Sayadra नदी के किनारी ले जाता है, जहाँ पर उनको dip कराया जाता है, उनको स्ना कराया जाता है, बहुत सारी cultural performances इसी के साथ यहाँ पर conduct होती है, clean and clear, guys, आज के session में इतना ही, इस वरे session में इतना ही, अब हम लोग मिलेंगे हमारे अगले session में